हलो दोस्तों नमास्कर हमारे यूटूब चैनल में आपका स्वागात हैं दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करेंगे 36 जीला पूलिस बल आराक्षक भरती 2023 जिसमें लिखित परिक्षा सवांगों का होगा उसमें 26 कि 26 जीलास में सिर्फ में चाली संग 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 समान्य अध्यान से मिला तो आज हम इस वीडियो में संग्स को सब्सक्राइद के सने क्या है सब्सक्राइड के बारे में बात करेंगे क्या होता है शतिक गर को कि जो प्रसाशन है उसको सुचारूरूप से चलाने के है विभिन न इस तरों में उसको क्या है बाटा जाता है संभाग को जीले में जीले को क्या है अनुभाग में अनुभाग तसील और विकास्खन में फिर और यीज़ी स्थर में अपको बताएंगे, तो चलिए दोस्तो हम आज हम अच्छे से जानते हैं कि क्या होता है प्रसास्निक सबसे बड़ा क्या है जो प्रसास्निक अधिकारी कोन होता है ! तो मंत्री मंडल सच्योग, भारत का सबसे बड़ा, ठीक, इसका भारत का सबसे बड़ा, सबसे बड़ा प्रसासनिक अधिकारी, इस चीज़ को आपको याद रखना है, प्रसासनिक अधिकारी, भारत का सबसे बड़ा, प्रसासनिक अधिकारी, इस चीज़ को आपको याद रखना है, मंत्री मंडल सच्योग, इस चीज़ को आपको याद रखना है, मंत्री मंडल, प्रसासनिक अधिकारी, ठीक है दोस्तों, क्या है भारत का सबसे बड़ा ये प्रसासनिक अधिकारी, वर्तमान में, भारत का सबसे बड़ा क्या है, प्रसासनिक अधिकारी कौन है, तो वर्तमान में भारत का सबसे बड़ा प्रसासनिक अधिकारी है, वर्तमान में राज्यू गौबा, ठीक, ये मंत्री मंडल क्या है, सचीव है, भारत की क्या है, मंत्री मंडल सचीव है, राज्यू गौबा, राजी गौबा कौन है भारत का मंत्री मंदल सचीव है भारत का पहला मंत्री मंदल सचीव है एन आर और भारत का प्रत्थम जो मंत्री मंदल सचीव कौन है तो एन आर पिल लए ठीक इतने चीज़ को आपको याद रखना है अब यह समझेंगे कि दोस्तों जो 36 गड़ है किसी भी राज्य है ठीक है राज्य का सबसे बड़ा प्रसास्निक अधिकारी कौन होता है तो राज्य का सबसे बड़ा प्रसास्निक अधिकारी होता है मुख्य सचिव कौन है मुख्य सचिव ठीक यह राज्य का सबसे बड़ा क्या है प्रसासनिक अधिकारी होता है 36 गड़ का वर्तमान में मुख्य सचिव कौन है तो 36 गड़ का वर्तमान में मुख्य सचिव है अमिताब जैन अमिताब जैन कौन है वर्तमान में 36 गड़ का मुख्य सचिव है और ये कितने नमबर का है? तो ये बारवे नमबर का है, अब हिताप जन क्या है? 36 गड़ का मुख्य सचिव है और ये बारवे नमबर का है, ठीक? और 36 गड़ का प्रताम मुख्य सचिव कौन था? तो 36 गड़ का फर्स्ट, ठीक? मुख्य सचिव कौन था? तो अरूर कुमार भटनागर अरूर कुमार जो भटनागर है, ये क्या है? ये 36 गड़ का प्रताम मुख्य सचिव था आप इतनी चीज को अच्छे से याद रखेंगे बहुत ही important question है यहाँ से question पूछे जाते हैं चतिस गड़ को प्रसास्निक द्रिष्टी से किसको दोस्तों? यह जो चतिस गड़ है इसको प्रसास्निक द्रिष्टी से किस द्रिष्टी से? तो प्रसास्निक प्रसास्निक द्रिष्टी से पांच संभागों में पांच संभागों में क्या है इसका विभाजन किया गया है चतिस गड़ों क्या है संभाग में डिवेट किया गया है तो जब चतिस गड़ का निर्माण हुआ तब चतिस गड़ में संभाग की संख्या कितनी थी तो 36 गर्व निर्माड के समय राज्या निर्माड राज्या निर्माड के समय चतिस गर्व में टोटल तीन संभाग थे, ठीक, कौन-कौन से, तो रायपूर, विलासपूर, और बस्तर तीन संभाग राज्या निर्माड के समय था, मध्य प्रदेश के तीन संभागों को विभाजित करके अलग से 36 गर्व राज्या का निर्माड किया गया था इतना हुआ, अब ये संभाग है, ठीक है, इस संभाग के बारे में जानते हैं, जब राजय निर्माड के कुछ समय पस्चाद, राजय निर्माड के कुछ समय पस्चाद, 2003 में, ठीक, 2003 में जो प्रसासनिक इकई है, जो संभाग का प्रसासनिक इकई है, जो प्रसासनिक इकई संभाग है, इसको क्या हो गया, समाप्त कर दिया गया था, फिर 2008 में, 2008 में जो संभाग प्रसासनिक इकई है, संभाग प्रसासनिक इकई, वो क्या हुआ, सुरू किया गया, फिर से क्या हो गया, पुना हो, सुरू किया गया, ठीक, और इस समय दो हजार आट में अप्रेल दो हजार आट में 36 गड़ का 44 संभाग बना गया है तो किसको? 34 गड़ का 24 संभाग बना गया सरगुजा को सरगुजा क्या है? 36 गड़ का 44 संभाग था फिर 2013 में सेप्टम्बर 2013 में स्प्टम्बर 2013 में पाँछव संभाग दूर्गा को बनाया गया इस चीज को आपको याद रखना है दूर्गा को क्या है छथिसगर का पाँछव संभाग अवरतमान में सबसे नविंतम संभाग भी यही है संभाग की सबसे बड़ी प्रसासनिक अधिकारी कौन सा है तो सबसे बड़ा सबसे बड़ा प्रसासनिक सबसे बड़ा क्या है प्रसासनिक अधिकारी कौन होता है सबसे बड़ा प्रसास्निक अधिकारी होता है संभागा आयुक्त जिसको अंग्रेजी में कमिश्नर बोला जाता है इतने चीज को क्या है आपको याद रखना है अब इसी के क्या है पुलिस विभाग में संपक्ष होते हैं जिसको पुलिस रेंज कहा जाता है ठीक तो चतिस गड़ में टोटल छे पुलिस रेंज है कितने छे पुलिस रेंज है तो क्या है पुलिस रेंज है क्या है रैपूर है बिलासपूर है बस्तर है सरगुजा है दूर्ग है और राजनाद गाउं राजनाद गाओं को 2023 में कित कब इसको 2023 में पूलिस रेंज बनाया गया है ठीक पूलिस रेंज बनाया गया है और जो पूलिस रेंज होता है इसमें सबसे बड़ा अधिकारी कौन होता है तो सबसे बड़ा अधिकारी बड़ा अधिकारी कौन होता है IG होता है, कौन सी दोस्तो, IGP, जिसको पुलिस महा निरिक्षक बोलते है, पुलिस महा निरिक्षक, ठीक, पुलिस महा निरिक्षक होता है, यह 6 पुलिस रेंज है, टोटल कितना पुलिस रेंज है, तो 6 पुलिस रेंज है, ठीक, पहला रायपूर दूसरा बिलाशपूर बस्तर सरगोजा दूर्गा और राजनाद गाओं सबसे नविंतम क्या है पुलिस रेंज है इतने चीज को आपको याद रखना है आप इसका स्क्रीन साट ले लेंगे इसके बाद आपको और कुछ चीजों को मैं आपको बताऊंगा ठ ठीक है चलिए यहाँ पर इसक्रीन साट ले लिजिए मैं इसको मिटा देता हूं ठीक चतिस गर्ण में टोटल कितने संभाग है तो पांच संभाग है उसके कुछ-कुछ विसेष्टाय है उसको भी हम जानने का प्रयास करेंगे ठीक तो अब चतिस गर्ण में कुल कितने संभाग है पांच यहाँ पर देखते हैं वर्तमान में टोटल पांच संभागे है ठीक इन सभी संभाग में तो पहला क्या है रायपूर यह जो रायपूर संभाग है तो इसका गठन कब हुआ था 1862 में रायपूर क्या है संभाग बना था ठीक 1862 में रायपूर संभाग बना था और यहाँ 36 गड़का पहला 36 गड़का क्या है सबसे पहला फर्ष्ट क्या है संभाग है 36 गड़का क्या है यह सबसे प्राचीन सबसे प्राचीन मतलब सबसे पूराना है ठीक है सबसे प्राचिंतम संभाग है यह मतलब कहने के मतलब है कि यह 36 गड़ का प्राचिंतम संभाग है इसमें कौन-कौन सी जीले हैं तो इसमें कौन-कौन सी जीले हैं देखो इसमें पहला है रायपूर जीला इसमें टोटल क्या है रायपूर जीला रायपूर रायपूर जीला हो गया महासमून बहासमून जीला बालोदा बजार बालोदा बजार हो गया धमतरी धमतरी और गरिया बंद ठीक गरिया बंद क्या है इतने जीले क्या है रायपूर संभाग के अंतरगत आता है इन सभी फेक्टों को आप याद रखेंगे क्योंकि यहां से question पूछा जाता है अगला संभाग है हमारा बिलासपूर बिलासपूर संभाग इसका गठन कब हुआ था तो 1956 में बिलासपूर संभाग का गठन हुआ था अर यहां सरवाधिक जीले वाला सरवाधिक जीले वाला क्या है संभाग है जीले वाला संभाग क्या है यह सरवाधिक जीले वाला संभाग है टोटल इसमें कितने जीले है तो अभी वर्तमान में आठ जिले हैं इस चीज को आपको याद रखना है कितने जिले हैं आठ जिले हैं और यहां जन संख्या के द्रिष्टी से जन संख्या जन संख्या के क्या है द्रिष्टी से सबसे बड़ा संभाग है सबसे बड़ा संभाग ठेक जन संख्या के दिरिष्टी से सबसे बड़ा संभाग है और इसमें कौन-कौन से जीले आते हैं तो इसमें देखो बिलासपूर जीला आएगा पहला तो बिलासपूर जीला है दूसरा कौन से है मुंगेली जीला मुंगेली जीला जी पी एम कुर्बा जान्जगीर चांपा जान्जगीर चांपा ठीक सक्ती सक्ती हो गया रायगार सारंगड बिलाईगार सारंगड बिलाईगार कौन देखो आठ हो गया टूटल एक दो ती चार पांच छे साथ आठ ठीक आठ टूटल क्या है इस संभाग में जीले है तो यहां सरवाधिक जीले वाला संभाग है जन संख्या के दृष्टी से सबसे बड़ा संभाग है इतने चीजों को आपको याद रखना है है ठीक इतने चीज़ को आपको याद रखिए चलिए इसको मैं मीटाता हूं स्क्रीन सॉट ले लेंगे अगला हम संभाग बस्तर संभाग के बारे में जानेंगे गठन के अदार पर संभागों की क्या है यहां पर चर्चा कर रहे हैं अगला संभाग हमारा क्या है बस्तर संभाग बस्तर संभाग का गठन कब हुआ था तो बस्तर संभाग का गठन उनिस सव इक्यासी में बस्तर ठीक यह जो बस्तर संभाग है इसका गठन कब हुआ था इसका गठन उनिस सव इक्यासी में इसका गठन हुआ था और यहां छेत्र फल के अधार पर शेत्रफल के अधार पर सबसे बड़ा संभाग है शेत्रफल के अधार पर क्या है यह सबसे बड़ा संभाग है जन संख्या जन संख्या के अधार पर क्या है सबसे छोटा है सबसे चोटा मतलब सबसे कम जन संक्या इस जिले में मतलब इस संभाग में निवास करते हैं कुल कितने जिले हैं इसमें तो कुल इसमें साथ जिले हैं तो कौन-कौन से साथ जिले तो पहला है बस्तर दूसरा है कांकेर जिसको उत्तर बस्तर कांकेर बोडते हैं दंते वाड़ा दंते वाड़ा दंते वाड़ा जिसको दक्षिड बस्तर कांकेर बोलते हैं इसका क्या नम है? नहीं दक्षिड बस्तर दंते वाड़ा नारायडपूर नारायड़ नारायडपूर बीजापूर इतना क्या है बस्तर संभाग के अंतरगत आने वाले जीले हैं इन सभी चीजों को क्या है आपको याद रखना है बस्तर संभाग का गठन इतने चीज आपको याद हो गया मिटा दू इसको अब कौन सी है सरगुजा संभाग इसका गठन कब हुआ था तो अप्रेल 2008 में और यहां राज्य निर्मान के बाद क्या है यह राज्य निर्मान के बाद गठीत पहला संभाग है के बाद गठीत प्रथम संभाग प्रथम संभाग ठीक देखूं चतिस गठ का प्रथम संभाग रैपूर है 1862 में संभाग बना था लेकिन यह राज्य निर्मान के बाद गठीत क्या है पहला संभाग है ठीक कुल कितने जीले हैं इसमें तो टोटल 6 जीले हैं कौन कौन से जीले हैं तो mcb है पहला mcb दूसरा क्या है कोरिया थीसरा सुराजपूर सुराजपूर हो गया फिर क्या है बलरामपूर सर्गुजा सर्गुजा है फिर अगला क्या है जस्पूर इतने क्या है इतने जिलो को मिला कर क्या है सर्गुजा संभाग बनाया गया था यह जो क्या है मनेंद्रगर्ड चिर्मेरी और भरतपुर जिला है यह कुरिया जिलो की विवाजन होकर 2022 में बना है ठीक इतने चीज़ को आपको याद रखना है। अगला संभाग कौन से है तो यह दूर्ग, ठीक है दोस्तु। दूर्ग संभाग है हमारा क्या है पांच्वा संभाग। ठीक दूर्ग पांच्वा संभाग है जिसका गठन कब हुआ था? तो इसका गठान सेप्टेम्बर कब हुआ था दो हजार तेरा में और यह सबसे नविन्तम संभाग है मतलब सबसे नया यही बना है दो हजार तेरा में इसके बाद और कोई संभाग नहीं बना है इसमें क्या है यह छेत्र फल के अधार पर क्या है यह सबसे छोटा है तो छेत्र फल में यह क्या है छेत्र फल में यह सबसे छोटा सबसे छोटा ठीक छेत्र फल के अधार पर यह क्या है सबसे छोटा संभाग है इतना चीज को आपको याद रखना है और इसमें कुल जीले की संख्या कितनी है, तो इसमें कुल जीलों की संख्या कितनी है, साथ है, ठीक, कौन-कौन से है, तो पहला तो अपना दूर गही हो गया, ठीक, फिर बालोद, बेमे तरह, एराज नाद गाउं, कवरधा, के, सी, जी, एम, एम, एसी, मतलब दूर्गा संख्या की गठन कब हुआ, तो सितंबर दो हजार तेरह मिवा सबसे नविंतम संख्या है, चतिस गड़ का छेत्रफल के अधार पर सबसे छोटा संख्या है, साथ जीले हैं, वरतमान में दूर्गा बालोद, दूर्गा बालोद, बेमेतरा, राजनन्द गाउं, कवरधा, खैरागार, चुई, खदान, गंड़ाई, के, सी, जी का मतलब है, खैरागार, चुई, खदान, गंड़ाई, एम, एम, सी का मतलब है, मानपूर, मोहला, अंबर, गर, चमकी, इतने क्या है, जीलोग को मिला कर दूर्गा संभाग बनाया गया है, और यह का है, सबसे छोटा है, 6 रफल के अधार पर, इतने चीजों को आपको याद रखना है, चेले इसको मैं आपको मिटा देता हूँ, इसके बाद संभाग को क्या है, जिले में विवाजित किया गया है, ठीक, संभाग को फिर क्या है, जिले में विवाजित किया गया है, एक ही बात है, जिलो को मिला कर संभाग बनाया गया है, बोलूंगा तो भी एक बात है, या संभा संभाग को टोटल पांच चतिश गड़ को पांच संभाग में विवाजित किया गए और यह पांच संभाग है इसको विभीनन जीलो में वाजित किया गए है तो यहाँ पर देखेंगे अब यह जीले है ठीक तो जीले को भी हम क्या है चार-पांच तरीके से देखेंगे ठीक पहला है खाली जीले जो समान्य जीले है उसके बारे में जानेंगे समान्य जीले और फिर है अकांग्छी जीले अकांग्छी अकांग्छी जीले पिर फिर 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 फि अनसुचित जीले कितने हैं तो सबसे पहले हम समान्य जीले के बारे में जनते हैं तो चतिस गड़ में जब चतिस गड़ निर्माड हुआ राज्या निर्माड की समय है राज्य क्या है निर्माड के समय कितने जीले थे तो सोला जीले था ठीक वर्तमान में कुल कितने जीले है तो टोटल 33 जीले है 36 गड़ का पहला जीला कौन से है तो 36 गड़ का CG लिख देता हूँ यहाँ पर CG का फर्स्ट जीला कौन से है जीला तु देखो 1861 में क्या है दो जीले का निर्माड हुआ था रायवपूर विलासपूर और तीसरा था संबलपूरजीला ठीक यह जी संबलपूरजीला है यह 1905 में कब 1905 में इसका क्या हो गया ट्रांसफर हो गया जब 1905 में मध्य प्रांत और बंगाल प्रांत का पुनर कठन किया गया तब बंगाल प्रांत के जो सरगुजा संभाग वाले जो छेत्र है उसको सत्यसगर में और यह संबलपूर जो छेत्र है मध्य प्रांत का इसके बंगाल प्रांत में क्या हो गया इस थनात्रित कर दिया गया तो इसको क्या है बंगाल प्रांत में ट्रांस्फर हो गया ठीक, बंगाल फ्रांत में, इस चीज को आपको याद रखना है, अब 36 गड़ का सबसे नया जीला कोन है, तो सबसे नविंतम, नविंतम जीला भी कोन है, तो अभी 33 जीला कोन बना है, सक्ति, तो सक्ति क्या है, यह 36 गड़ का सबसे क्या है, नविंतम जील इस चीज को आपको याद रखना है इतने चीजों को क्या है आपको याद रखना है और जीले का जो सबसे बड़ा प्रसास्निक अधिकारी होता है कौन है प्रसास्निक जिले का प्रसासनिक अधिकारी कौन है सबसे बड़ा जिले का सबसे बड़ा प्रसासनिक अधिकारी कलेक्टर होता है ठीक कलेक्टर और पुलीस का सबसे बड़ा प्रसास्निक अधिकारी होता है SP जिसको पुलीस अधिक्षक बोलते हैं क्या है पुलीस अधिक्षक इतने चीजों को आपको याद रखना है आप इस्क्रीन सॉट ले लेंगे चले यहाँ पर इस्क्रीन सॉट ले लिए होंगे मैं इसको मीटा देता हूँ अब हम अकांग्छी जिले के बारे में जानते हैं कि अकांग्छी जिला क्या होता है तो देखिए 15 मार्च 1950 को क्या हुआ था योजना आयोग का गठन हुआ था क्या था योजना आयोग तो योजना आयोग विकास की जो विभिन तरीका से योजनाओ का क्या था वो क्रियान वयन करता था तो 15 मार्च 1950 को योजना आयोक का गठन किया गय था और योजना आयोक का जो अध्यक्षा होता है वो पदेन अध्यक्षा प्रधान मंत्री होता है भारत का तो योजना आयक के प्रधन अध्याक्षा था पंडित जवाहलार नेहरू जी और सबसे लास्ट अध्याक्षा कोन है तो अंतिम अध्याक्षा योजना आयक का नरेंद्र मोदी जी थे और एक जन्वरी एक जन्वरी 2015 को योजना आयक के इस्थान पर National Institution for Transforming India निती आयक का गठन किया गया और निती आयक के द्वारा ही जो 3 वर्षी वार्षी अजेंडा, 7 वर्षी वार्षी अजेंडा और 15 वर्षी वार्षी अजेंडा के पर काम कर रहे हैं योजना आयक क्या करता था पंचवर्षी योजना के माध्यम से जो भारत की विकास का कार्या को क्रियान करता था लेकिन क्या हुआ 31 मार्ष 2017 को जो अंतिम पंचवर्षी योजना था जिसका नाम था बारवी पंचवर्षी योजना उसका समाप्त कर दिया गया ठीक और निती आयोग द्वारा त्री वर्षी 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 एजेंडा 7 वर्षी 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 वर् डेल्टा रेंकिंग जारी किया जाता है, डेल्टा रेंकिंग निति आयक द्वारा जारी किया जाता है, ठीक, डेल्टा रेंकिंग निति आयक द्वारा जारी किया जाता है, तो डेल्टा रेंकिंग निति आयक द्वारा जारी किया जाता है, और ये डेल्टा रेंकिंग में ही क्या है जो भारत के सबसे पिछड़ा जीला जो सबसे कम विक्सित जीला है उसका विकास के लिए उसके प्रभावी धंके विकास के लिए उसको बहतर तरीका से विकास के लिए भारत सरकार द्वारा अलग से फंडिंग किया जाता है उसके प पिछरा जिला घोशित किया गया था तो भारत के टोटल कितने जिला था 115 जिला यह भारत के 115 जिला था जो क्या था सबसे पिछड़ा जिला था जिसमें से 10 जिला कितने जिला 10 जिला अपना क्या है 36 गड़ के जिले थे इसमें से क्या है यह 10 जीले थे यह 36 गड़ के जीले थे वर्तमान में अभी भारत में टोटल अकांग्ची जीलों की संख्या कितनी है तो वर्तमान में 2023 में अकांग्ची जीलों की जो संख्या है कितना हो गया है 2023 में तो 112 हो ठीक इतना हो गया है इतने चीजों को आपको याद रखना है 112 है और तमानमय कांगची जीले अब 36 गड के जो 10 जीले है तो यह कौन कौन से जीले है इसको जानना है तो जो बस्तर संभाग है बस्तर के सभी जीले कितने जिले सभी जिले और कुर्वा महासमुन राजनाद गाव ठीक है जिनके प्रभावी विकास के लिए क्या है केंद्र सरकार द्वारा अलग से पंडिंग और उसका तीवर्य विकास तथा प्रभावी ढग से विकास के लिए कारिया किया गया था टीक अब दिखें अब ये 2022 में केसी जीला बन गया एम एम एसी जीला बन गया राजनदगाओं के विभाजन से तो अब एक आंग्छी जीले की जो एक्चुली में वास्तोइक में संख्या कितनी हो गई 12 लेकिन जब नए जीले का निर्मार नहीं हुआ था तब इसको जीलों के संख्या कितनी है 10 अभी इसका क्या प्रस्ता सास की आखड़ा नहीं आया है कि इसको मानेंगे की नहीं मानेंगे लेकिन इसको अभी 10 ही आपको लेना है इतने हो गया अब हम अगले जीले के बारे में जानेंगे जैविक जीले तो क्या होता है जैविक जीले तो यह 36 गर सरकार की एक महत्तपूर्ण योजना है जिसमें जीला को जैविक द्रिश्टी से विक्षित करने का काम किया जा रहा है अब यह जैविक क्या होता है जीले की जो संपूर्ण खाद्यपदार्थ है उसकी उत्पादन में जो पेस्टिसाइड या रासानिक या केमिकल यूपत रासानों का उपयोग के जाता है उसके इस्थान पर वरमी कंपोष्ट गोबर खाद गोबर गोव मुत्र आदी के छेव काव करके फसलों का उत्पाद करना और क्या बोलते हैं उसको उसको बढ़ावा देना जैविक जीले की रूप में क्या है उसका विक्सित किया गया है तो यही पांच जीले था जिसको पूर्ण रूप से विक्सित करने के लिए राज्य सरकार ने योजना बनाया था भारत का पहला जैविक राज्या कौन तो इसमें, अच्छातिस गड़ के कौन कौन से जीले हैं, तो पूर्णरुप से वेक्सित करने में तो इसमें देखो, वीजापूर, वीजापूर है बस्तर है, बस्तर नहीं, नरायाडपूर है, नरायाडपूर, सुक्मा, और दंतेवाडा और गरिया बन कितने जीले को गरिया बन यह जो गरिया बन जीला है इसको क्या है पूर्ण रूप से जबी गिला खोशित करने का प्लान था अब उस समय क्या था 36 गड़ में टोटल 27 जीले थे तो सेस जो 22 जीले हैं अभी अब कितने जीले हो जाएंगे तो 33 में पाज कम करोगे तो कितना हो जाएगा 28 तो जो सेस अभी वर्तमान के हिसाब से 28 जीलों के एक एक विकास खंडों को जैविक विकास खंड के रूप में विक्सित करना जैविक विकास खंड के रूप में विक्सित करने का योजना है तो इस जो जैविक जीले विकास योजना के अंतरगत क्या है 36 गड़ के 5 जीलों को पूर्ण रूप से जैविक जीला खोशित करना या बनाना और जो 23-22 या वर्तमान में 28 जीले हैं उसके एक-एक विकास खंड को जैविक विकास खंड के रूप में विक्सित करने के क्या है योजना है इस चीज को आपको याद रखना है यहां से question पूछा गया था 2018 की जो जीला पूलिस है उसमें इस जीले से क्या है question आया था गरिया बन जीला को उस समय करेंट में घोशित किया गया था इसलिए ठीक अब हम लोग जानेंगे अनुसूचित जीले क्या होते हैं किसको अनुसूचित जीला बोलते हैं उसके बारे में अनुसूचित जीलो की संख्या कितनी है तो 36 गड़ में वरतमान में अनुसूचित जीलो की संख्या टोटल 16 है ठीक पूल कितने जीले हैं अनुसूचित जीले तो 16 जीले जहाए इसको क्या है अनुसूचित जीले कहा जाता है इसमें सरगुजा सर्गुजा हो गया और बस्तर बस्तर ये दुनों संभाग के है संभाग के सभी जीले इसमें सामिल है सभी जीले ठीक सर्गुजा और बस्तर संभाग के सभी जीले कोरबा जी पी एम जी पी सरबुजा में कुल कितना 6 जिले है बस्तर में 7 जिले है ठीक 13 हो गया कोरवा 14 गवरेला पेंडर मरवही 15 और मानपूर मोहला अंबागर चवकी टोटल 16 और 6 जिले 36 गर के 6 जिले क्या है आंसिक रूप से अंसिक रूप से अनसुचित जिले है ठीक अंसिक रूप से क्या है अनसुचित जिले है और 36 गर के 5050 जो ग्राम पंचायत है क्या है ग्राम पंचायत ठीक 36 गर के 5050 ग्राम पंचायत क्या है ये अनसुचित ग्राम पंचायत है ठीक इतने चीज़ों को आपको याद रखना है यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है अब या जीले है ठीक है जीलों को और किसमें विभाजन किया जाता है जीलों का विभाजन अनुविभाग में क्या जाता है दो या दो से अधिक विकास जो अनुविभाग है उसको मिला कर जीले का क्या है निर्मार किया जाता है या जीले को अनुविभाग में विभाजित किया जाता है तो ठीक अनुविभाग इस चीज को याद रखना है वर्तमान में 36 गड़ में कुल कितने अनुवी भाग है यहां का अनुवी भाग का सबसे बड़ा अधिकारी कौन है प्रसास्थिक तो को बिभाग में कोन होता है दीएसपी अगर सिटी में होता है थीक है डीएसपी अगर सिटी में रहे गां तो CTNU भाग में तो इसको CSP बोलते हैं Rural मतलब gramid में रहेंगे तो इसको क्या बोलते हैं Estado P बोलते हैं अगर यε मुख्याला में है हेट कौॉटर में है ठीक है अगर ये मुख्याला में है तो इसको क्या DSP ही बोलते है इतने चीजों को आपको याद रखना है देखो जीलों को क्या है दो या दो से अधिक अनुविभाग में बाटा जाता है बाटा गया है और उसका क्या है 122 वर्तमान में 36 गर में कितना है अनुविभाग है सबसे बड़े प्रसासनिक अधिकारी HDM होता है पुलिस विभाग मे DSP रेंक अधिकारी होता है जो इसको अगर सीटी में रहेगा तो CSP सीटी सुपरेटेंडेंडेंट आप पुलिस बोलते हैं रूरा लेडियम रहेगा तो सब डिविजनल आप पुलिस अफिसर बोलते हैं और अगर DSP जो पुलिस मुख्यालाए में रहेंगे जैसे CSP अफिस गिरा में तब उसको मुख्यालाए का DSP बोला जाता है इतने चीज को आपको याद रखना है ठीक है इतने चीज को आप याद रखेंगे अनुविभाग को क्या है तसीलों में बाटा गया है कि इसमें अनुविभाग के अंतरगत क्या है तसील होते हैं तसील होंगे और विकास खन ठीक तसील अनुविभाग के अंतरगत क्या है तसील है और विकास खन ठीक जब राज्य निर्माड हुआ तब कितने तसील थे राज्य निर्माड के समय टोटल 96 तसील थे कितने तसील से 96 थे ठीक वर्तमान में कितने तसील है वर्तमान में कितने तसील है तो 250 है यह तसील क्या होता है तसील राजस्वा संग्रहर के लिए भगोलिक इकाई के रुप में काम करता है यह सबसे important परिभासा है अगर कोई आपसे तहसिल की परिभासा पूछते हैं तो यह हां राजास्व संग्रहाड के भागोलिक इकाई की रुप में कार्य करता है तो क्या है ये राजास्वा, राजास्वा संग्रहण, भगोलिक इकाई की रुप में काम करता है, इसका निर्माड, तसिल का निर्माड कोन करता है? तो राज्य सरकार, राज्य सरकार इसका राजपत्र में प्रकासित करके क्या है? किसी भी इस्थान को तसिल की दर्जा दे सकता है. 36 गड़ का पहला तसिल कौन था? तो 36 गड़ का पहला तसिल पहला तसिल कौन था? धमतरी ठीक? धमतरी पहला तसिल था रतनपूर और राइपूर इन तीनों चीजों को क्या है? उनिस सव नहीं 1854 में कब दोस्तों? 1854 में इन धमतरी रतनपूर राइपूर को 1854 में क्या था? तसिल की गोशड़ा किया गया था तो इसमें भी सबसे पहला तसिल कौन था? तो धमतरी इसमें क्या है सबसे पहला तसिल था? ठीक? ठीक? 36 गड़ का सबसे बड़ा तसिल कौन है? तो पोड़ी उपरोड़ा पोड़ी उपरोड़ा उपरोड़ा यह क्या है? 36 गड़ का सबसे बड़ा तसिल है सबसे बड़ा तसिल ठीक? कौन से जिले में है? पोड़ी उपरोड़ा ते यह कौर्बा जिले में है इतने चीजों को आपको याद रखना है अच्छे से स्किन सौट कर लेंगे फिर आगे देखते हैं विकासखन तो राज्य निर्माड के समय कितना था विकासखन? राज्य निर्माड राज्य निर्माड के समय विकासखनों की संख्या कितनी थी? तो 146 था वर्तमान में कितना है? वर्तमान में जो विकासखन की संख्या भी 140 है तो ऐसा क्या हुआ कि जो तहसिल राज निर्माड के समय 96 था वो 250 हो गया और जो विकास खंड है उसकी संख्या 146 था वो आज भी 140 है तो ये जो विकास खंड है इसका परिभासा क्या है तो विकास खंड ग्रामिड विकास के लिए भगोलिक इकाई की रुप में काम करता है क्या है इसका परिभासा तो विकास खंड भगोलिक इकाई की रुप में काम करता है ग्रामिड विकास की तो यह क्या है इसका परिभासा क्या लिखेंगे ग्रामीड विकास की भगोलिक भगोलिक इकाई है ग्रामीड इकास का यह क्या है भगोलिक इकाई ठीक इतने चीज़ को आपको याद रखना है इसका निर्माड कोन करता है विकासखन का निर्माड कोन करेगा तो राज्य सरकार के क्या है प्रस्ताव कर राज्य सरकार के प्रस्ताव में कौन अगर राश्ट्रपती अनुमती देता है हस्तक्षर करता है तभी बनेगा ठीक है राश्ट्रपती राश्ट्रपती क्या है इसमें हस्तक्षर करेगा तभी ये क्या बनेगा विकास्फन कोई भी स्थान बनेगा इसलिए इसका संख्या आज भी उतनी है राश्ट्रपती क्या है अनुमती लेना पड़ता है इसलिए विकास्फन की संख्या आज भी उतनी है अभी के जो 146 विकास्फन है ओड़ती उतनी है कि इसमें हैं की आदिवासी विकास्फन कीी अधिवासी विकास खड़ है, तो सविधान की कौन से पाच्वी अनुसूची में, कितनी अनुसूची में? सविधान की, सविधान की पाच्वी जो अनुसूची है, इसमें राष्ट्रपती द्वारा, पाच्वी अनुसूची तमें जो छेत्र है, कौन से छेत्र है? जो छेत है उसको राष्ट पती द्वारा बीस फर्वरी को बीस फर्वरी 2003 को भारत के जो गजट है जिसको राजपत्र बोलते हैं उसमें इसको असाधारा राजपत्र में प्रकासित किया और उसमें चत्तिजगड का पचासी विकास खन को आदिवासी विकास खन का दर्जा दिया गया है और यह जो अनसूचित जिले हैं वह यह विकास खन के अधार पर ही अनसूचित जिले इसको कहा जाता है क्यूंकि जिस जिले का सभी विकास खन नादिवासी विकास खन है उसको अन्सूचित जीला कहा जाता है इतने चीज को आपको याद रखना है कि अब आगे हम इसको आगे देखते हैं थोड़ी सी और चीज है दो मिनट का इसको भी आपको मैं समझा देता हूं अच्छे से ठीक मिटा दूं इसको तो इसमें एक कोशन आओ रहा है कि चत्तिसगर का सबसे बड़ा विकास खन कोन है तो सबसे बड़ा विकास खन बिलहा है बिलहा विकास खन जो कहां है BSP BSP मतला बिलासपूर में है यह बिलहा विकास खन 36 गर का क्या है सबसे बड़ा विकास खन है इस चीज़ को आपको याद रखना है ठीक मैं मिटाल ये रहता हूं आप इस चीज़ों को आपको अच्छे से नोट भी कर लेंगे ठीक अच्छे से याद कर लीजिए अब यहाँ देखिए अब यह तहसिल है तहसिल के अंतरगत क्या है विभिन ग्राम पंचायत रहते हैं बहुंस से बहुंस विकास खन के अंतरगत भी क्या है ग्राम पंचायत है तो इन दोनों को क्या है ग्राम पंचायत में डिवाइड किया गया है किसमें ग्राम पंचायत ठीक ग्राम पंचायत तो इसमें जो प्रसासनिक अधिकारी होता है उसको ग्राम सच्यू बोलते हैं ग्राम पंचायत सचिव, तो यह जो ग्राम पंचायत सचिव है, यहां, चतिस गड़ का या भारत का सबसे छोटा क्या है प्रसासनी कदिकारी है, यह क्या है सबसे छोटा, सबसे छोटा प्रसासनी कदिकारी है, अधिकारी इस वीडियो में हम चतिसगड के जितने भी प्रसास्निक इकाई हैं चतिसगड को संभाग, संभाग को जीला, जीले को अनुविभाग, अनुविभाग को तसिल, विकास खन, विकास खन के अंतरगत जो ग्राम पंच आया था, इन सभी जो प्रसास्निक इकाई है, ठीक है, उसके बारे में बहुत ही डिटेल से डिसकस किये हैं यह वीडियो आपको कैसा लगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएंगे साथी, अगर आप अभी तक वीडियो देख रहेंगे, तो आप किसी न किसी एक्जाम का क्या है, अच्छे से त्यारी कर रहे होंगे तो आपको बहुत बहुत सुपकमना है, साथी, आपको यह जो वीडियो है, उसको क्या है, आपको लाइक कर देना है तेंक यू